Hello students, good morning everyone. Chapter Ray Optics and Optical Instrument, lecture number 18 for class 12th. इस लेक्चर में हम कुछ न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स को डिस्कस करेंगे जो कि कल की डेट में फिर दोबारा कॉमन रही हैं बहुत से बच्चों की। तो आइए उनको हम सॉल्व कर लेते हैं। तो सबसे पहले है आपका क्वेश्चन नंबर 78। आपके पास जो बुक है उसका एग्जाम्पल 78 है। मैं एक बार पढ़ रहा हूँ, आप ध्यान से सुनना क्वेश्चन को, के बाद देखते हैं सोल्व कैसे होगा। A real image is formed by the lens at a distance of 20 centimeter. Real image is formed by a lens. अगर लेंस रियल बनाता है तो वी की वैल्यू होती है पॉजिटिव। वो कह रहा है at a distance of 20 centimeter from the lens and real image is formed by convex lens, it means lens must be convex. भाई कनकेव तो कभी बना नहीं सकता रियल, तो रियल बनाई है तो कौन है, कन्वेक्स है। और कन्वेक्स रियल कहाँ बनाता है, opposite type side to the object. तो ऑब्जेक्ट की जो वैल्यू है यू की वैल्यू वो नेगेटिव होगी तो वी क्या आएगा, पॉजिटिव। उसके बाद है the image shifts towards the combination by 10 centimeter when a second lens is brought in contact with the first lens. Determine the power of second lens. ये कह रहा है कि जब एक लेंस इसके कांटेक्ट में लेके आता हूँ तो उसके कारण जो इमेज है वो 10 सेंटीमीटर लेंस की तरफ आ जाती है। यही है ना, 10 centimetre shift towards the combination by 10 centimetre, हाँ ठीक है, लेंस की तरफ 10 सेंटीमीटर आ जाती है। यानी पहले अपने पास लेंस था उससे कितनी दूर, 20 सेंटीमीटर दूर बन रही थी। जब इसके कांटेक्ट में एक लेंस और रखा तो ये आपकी कहाँ पे आ गई, इधर से ये जो डिस्टेंस है या इधर कितनी आ गई, 10 सेंटीमीटर आ गई। तो ये भी कितना बच गया इधर से, ये भी 10 सेंटीमीटर। तो ऊपर वाले को नाम वी वन दे लो और नीचे वाले को वी टू दे लो। दो पोजीशंस तो पता चल गई, दो चीज़ तो पता चल गई। अब मैं क्या करता हूँ, एक की फोकल लेंथ एफ वन मान लेता हूँ और एक की मान लेता हूँ एफ टू। ऐसा कंसिडर करके और मैं इस क्वेश्चन को सोल्व कर दूंगा तो आपके पास रिजल्ट आ जाएगा। कोई बड़ी बात है नहीं, क्वेश्चन इजी है। चलिए देखिए।
सबसे पहले फॉर्मूला लगाइए one upon V minus one upon U is equal to one upon F. पहले लेंस के लिए जब अकेला था तब, तो v की वैल्यू तो ट्वेंटी, u नहीं पता, is equal to one upon F one दे दूँ ना, this is equation number first. अब सेकंड अगर मैं इक्वेशन बनाऊं तो उसमें मेरे पास u की वैल्यू गिवन नहीं है, u की वैल्यू गिवन नहीं है, तो अगर मैं एक और कोई इक्वेशन लिखूं, देखिए एक इक्वेशन है इसमें दो वेरिएबल हैं, इस अकेले इक्वेशन से तो और आगे कुछ भी निकाल पाना इम्पॉसिबल है, तो कोई और इक्वेशन मिले मेरे को जिससे मेरे को आइडिया मिल जाए कि किस तरह से क्वेश्चन को सोल्व करूं, तो वो इक्वेशन ये हो सकती है कि दोनों लेंस हैं, इनको कंबाइन किया है, तो यहाँ पे कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस की फोकल लेंथ क्या होगी वो मैं यूज कर सकता हूँ। तो एक की एफ वन मान लेता हूँ, एक की एफ टू, तो क्या होगा one upon F, let the net resultant focal length is one upon F, then one upon F one plus one upon F two, this is equation number second. ये मेरे पास इक्वेशन सेकंड हो गई। या इसमें कुछ और चेंजमेंट हो सकता है, हाँ हो सकता है इसमें कुछ और चेंजमेंट भी हो सकता है। वो ये हो सकता है कि सेकंड में भी v की वैल्यू गिवन है, सेकंड में v की वैल्यू गिवन है टेन, तो काम चल जाएगा ना, और अच्छे से हो जाएगा। तो one upon ten minus one upon U is equal to, भाई ऑब्जेक्ट तो दोनों के लिए सेम ही रहेगा ना, दो लेंस अगर कंबाइन करते हैं तो ऑब्जेक्ट अगर यहाँ रखा था तो वो तो नहीं बदलेगा, वो तो वहीं रहेगा। दोनों क्लोज कॉन्टेक्ट में रखे हैं तो लेंसेज को क्या माना जाता है, थिन, तो इनकी थिकनेस का ऑब्जेक्ट की पोजीशन के ऊपर या इमेज की पोजीशन के ऊपर जो मेजरमेंट करने का पॉइंट है वो चेंज नहीं होगा। मीन्स अगर डिस्टेंस को यहाँ से मेजर करोगे, यहाँ से करोगे, यहाँ से करोगे, यहाँ से करोगे, यहाँ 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 कहीं से कर लो, सेम रहेगा, ठीक है। इसलिए हम क्या लेके चलते हैं, थिन लेंस लेके चलते हैं ताकि वो सेम हम ले सकें। तो is equal to one upon F two, ये वैल्यू उठा के यहाँ रख दीजिए, ये वैल्यू यहाँ रख दूँ या क्या कर दूँ, हाँ रख देता हूँ। चलिए वन अपॉन एफ टू की वैल्यू, एक एफ टू की वैल्यू यहाँ पे रख देता हूँ। तो यहाँ पे रखने के बाद अपने पास क्या फॉर्मूला बनेगा, एक मिनट में अभी एक बार नोटबुक में करके देख लेता हूँ कि क्या क्या पढ़ना चाहिए। One upon F is equal to one upon F one plus one upon F two, V given है, ठीक है। उसके बाद फॉर्मूला में अगर मैं वैल्यू रख दूँ, चलिए हाँ ठीक है, हो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा मैंने गड़बड़ कर दिया, ये जो वैल्यू है ना ये एफ टू की ना आके क्या आएगी एफ, क्योंकि कॉम्बिनेशन इन दोनों को आपस में कंबाइन करने के बाद, कंबाइन करने के बाद फोकल लेंथ कितनी होगी एफ, और कंबाइन करने के बाद आपकी क्या गिवन है, वी की वैल्यू गिवन है, तो यहाँ पे आएगा one upon F. Now place the value of one upon F, तो यहाँ पे वन अपॉन एफ की वैल्यू रख दीजिए, तो ये आ गया one upon ten minus one upon U is equal to one upon F one plus one upon F two. This is equation number third. ये इक्वेशन और ये इक्वेशन, इन दोनों को आपस में कंपेयर कर लीजिए, इन दोनों को आपस में कंपेयर कर लीजिए। देखिए ये चीज़ कॉमन है, कैंसिल हो जाएगी, ये भी कॉमन है, कैंसिल हो जाएगी। यहाँ से एफ टू आ सकता है, यहाँ से एफ टू आ सकता है। तो देखिए इसका इसका सिंबल भी सेम है, इसका इसका भी सेम, बहुत अच्छी बात है, एक स्टेप में रिजल्ट बन जाएगा। तो फर्स्ट को सेकंड में से या सेकंड को फर्स्ट में से सब्ट्रैक्ट कर दो, तो अगर मैं सेकंड को फर्स्ट में से सब्ट्रैक्ट करूंगा तो ये माइनस का आएगा, फिर दोबारा चेंजमेंट करना पड़ेगा। क्यों ना मैं फर्स्ट को थर्ड में से, सॉरी फर्स्ट को थर्ड में से क्या कर दूं, सब्ट्रैक्ट कर दूं। तो क्या ऑपरेशन यूज कर लेता हूं, थ्री माइनस वन, ये ऑपरेशन यूज कर लेता हूं। तो ये अगर मैं यूज करूंगा तो one upon ten minus one upon U minus one upon twenty plus one upon U is equal to one upon F one plus one upon F two minus one upon F one. इससे ये कैंसिल, इससे ये कैंसिल, तो ये हो गया आपका one upon ten minus one upon twenty is equal to one upon F two. यहाँ से एफ टू के लिए इसको सोल्व कर लीजिए और फिर P is equal to one upon F two, P two is equal to one upon F two, यही निकालना था, वैल्यू यहाँ पे रख दोगे तो आंसर आपका आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे जो एफ की वैल्यू सेंटीमीटर में आएगी, पहले उसको मीटर में बदलना पड़ेगा, ठीक है, फिर आपका रिजल्ट आएगा।
या direct hundred upon F in centimetre कर दोगे तो भी रिजल्ट आपको मिल जाएगा। थोड़ा सा देखिए कौन से क्वेश्चन अच्छे लेवल का है, क्योंकि इक्वेशंस वगैरह बनानी पड़ती हैं, तो फिजिक्स कम और मैथ ज़्यादा आपका यूज हो रहा है क्वेश्चन में। तो वैसे तो इस तरह के जो क्वेश्चन होते हैं वो एग्ज़ाम में बहुत कम आते हैं, क्योंकि कैलकुलेशन पार्ट इतना ज़्यादा होगा जिसमें टाइम लगेगा बहुत ज़्यादा, और ये क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा टू मार्क्स का आ सकता है। टू मार्क्स के क्वेश्चन में टाइम लगेगा, हाँ ये कंफर्म है टाइम लगेगा। अब देखिए ये जो है आप खुद देख सकते हो, मेरे से इतना टाइम लग गया सोल्व करने में, पहले मेरे को ही नोटबुक में करके देखना पड़ेगा, तो डेफिनेटली टाइम आपका तो लगेगा ही लगेगा, टाइम लगेगा ही लगेगा। ठीक है, चलिए। हाँ लेकिन ये है कि इस तरह के क्वेश्चंस अगर आपने एक बार कर लिए और ऐसी टाइप दोबारा रिपीट होती है तो फिर आप टाइम नहीं लगाओगे, आप फटाफट कर दोगे इसको कि सीधा सीधा पता है दो वेरिएबल हैं तो एटलीस्ट दो इक्वेशन तो बनानी ही पड़ेंगी, और वो दो इक्वेशन कैसे बनेंगी वो आपको तुरंत इस क्वेश्चन से याद आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट्टीथ, जो कि एक बच्चे ने पूछा था, वो क्वेश्चन नंबर एट्टीथ और देख लेते हैं वो क्या है। तो क्वेश्चन नंबर एट्टीथ है, ये बहुत इजी है क्वेश्चन, तो बहुत इजी है। देखिए मैं कर देता हूँ इसको। An object is situated at a distance of 20 centimeter on the left of a convex lens of focal length 10 centimeter. एक लेंस है, है ना, उसकी फोकल लेंथ गिवन है 10 सेंटीमीटर और यू की वैल्यू भी गिवन है, उससे 20 सेंटीमीटर दूर ऑब्जेक्ट को रखा है। ठीक है, तो इमेज निकाल लीजिए, इमेज डिस्टेंस निकाल दोगे one upon V minus one upon U is equal to one upon F. तो इनमें तो आपके पास you given है माइनस ट्वेंटी, तो ये हो गया one upon V plus one. चलो वन अपॉन we निकालना होता है तो फॉर्मूला क्या बनेगा, one upon F plus one upon U. Now place the values, तो वन अपॉन we, इसको वन नाम दे दूं क्योंकि एक लेंस और भी तो यूज होगा, इसको we one नाम दे देता हूँ। तो one upon V one is equal to one upon F, that is one upon ten. U की वैल्यू माइनस की है तो minus one upon twenty, LCM लेके सोल्व करोगे तो two minus one, one upon twenty, यानी V one is equal to twenty centimetre आ गया। अरे वाह, ट्वेंटी सेंटीमीटर, ट्वेंटी सेंटीमीटर यानी टू एफ के ऊपर ऑब्जेक्ट रखा हुआ। तो यहाँ से एक पैरेलल रे ऑफ लाइट जाएगी और एक जाएगी ऑप्टिकल सेंटर से, ये दोनों आपस में मिल जाएंगी यहाँ पे सपोज, तो यहाँ बन गई इमेज, और ये डिस्टेंस है आपका यहाँ से यहाँ तक का ट्वेंटी सेंटीमीटर। अब देखिए अगला पार्ट देखिए इसका, एक पार्ट हो गया, कोई बड़ी बात है नहीं, इजी सा आंसर आपके पास आ गया। तरीके से करो तो ये ए है, ये बी है, तो ये क्या बनेगा, ए डैश, ये बनेगा बी डैश, ये आपके इंसिडेंट रे, ये रिफ्रैक्टेड रे। ठीक है, अब देखिए क्या कर रहा है ये, अब कर रहा है Another convex lens of focal length 12.5 centimeter is placed at a distance of 30 centimeter on the right of the first lens. यहाँ से 30 सेंटीमीटर दूर, यहाँ से 30 सेंटीमीटर दूर, यहाँ से 30 सेंटीमीटर दूर एक और कन्वेक्स लेंस रखा है जिसकी फोकल लेंथ 12.5 है। ठीक है, तो ये डिस्टेंस कितना हो गया, डेफिनेटली 10 सेंटीमीटर हो गया। तो u की वैल्यू गिवन होगी, u is equal to, इस केस के लिए उसको u1 u2 ऐसे मान लेना, इस केस के लिए u की वैल्यू गिवन होगी कितनी, माइनस टेन सेंटीमीटर। F की वैल्यू गिवन होगी 12.5 सेंटीमीटर। तो वन अपॉन we क्या होता है, one upon u plus one upon f. Now place the values, one upon u that is minus ten, one upon, हाँ ठीक है, तो ये पहले मैं वन अपॉन एफ लिख देता हूँ, one upon twelve point five ये माइनस हो जाएगा, minus one upon ten upon कितना आएगा एलसीएम, एलसीएम आ जाएगा वन ट्वेंटी फाइव। अरे बताइए भाई कितना आएगा, ऐसे कर दूं क्या, ऐसे कर देता हूँ। ठीक है, अब एलसीएम निकाल दीजिए, तो टेन की टेबल में वन ट्वेंटी फाइव तो आएगा नहीं, तो इसका दो गुना करेंगे वो भी नहीं आएगा, तो ऐसा ही कर लेता हूँ मैं, तो one two five into ten कर लेता हूँ। तो इधर कितना आएगा वन टेन माइनस ये कितना आ जाएगा वन ट्वेंटी फाइव। ठीक है, तो one upon v is equal to minus one hundred ten upon में वन ट्वेंटी फाइव इंटू टेन यानी बारह सौ पचास। तो v is equal to one upon v is equal to minus, नहीं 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 v निकालना अब हमें, v निकालना, v, v is equal to minus बारह पचास अपॉन हंड्रेड एंड टेन, ग्यारह एक ग्यारह एक, कितना आएगा भाई, सोल्व करके देख लो आप कितना आना चाहिए, देखना पड़ेगा आपको कि कितना आएगा आंसर, और कैलकुलेशन भी आपको देखनी पड़ेगी कितनी आएगी। कैलकुलेशन में कुछ गड़बड़ है, सही कर लेना। चलो ठीक है, आगे का काम आपके लिए छोड़ता हूँ मैं, बस हो गया और कुछ भी है ही नहीं इसमें, ये था। ठीक है, इसको सोल्व करके और आप रिजल्ट निकाल दोगे तो जो भी आएगा वो वी की वैल्यू आ जाएगी। तो वी की वैल्यू बहुत ज़्यादा आनी चाहिए मेरे हिसाब से, तो सिक्सटी सेवेंटी या फिफ्टी जितनी भी है वो आएगी, सिक्सटी सेवेंटी के आसपास तो आनी चाहिए, है ना। यानी इतनी तो आए कि इमेज इधर चले जाए, ऐसी कंडीशन बनती तो ये एक माइक्रोस्कोप बन जाएगा। वो आएगा अभी टॉपिक तब देखेंगे। तो इमेज लगभग इस साइड में चली जाएगी, इस साइड में चली जाएगी मैग्नीफाइड होके। तो अब ये इस तरह से अगर आपकी रेज आएंगी इससे ऐसे और एक ऐसे, तो इमेज कुछ इधर ऐसे आ जाएगी ना, ये बन जाएगी, ये आ जाएगा ए डबल डैश और बी डबल डैश, और ये जो डिस्टेंस रहेगा ये, ये आपका वी है, ये रहेगा, ये निकाल के यहाँ से रख देना। ये था क्वेश्चन। और भी कुछ पूछा था क्या इसमें? फिर पूछा है state also nature of the image, जो फाइनल इमेज बनी उसका नेचर साफ साफ दिख रही है, वर्चुअल है, एनलार्ज्ड है। वर्चुअल हमेशा इरेक्ट होती है with respect to second object और फर्स्ट ऑब्जेक्ट के रेस्पेक्ट में इन्वर्टेड है। ठीक है, inverted with respect to first object, ठीक है, inverted with respect to real object and erect with respect to virtual object. Clear? नहीं, ये भी रियल है और ये भी रियल है, तो ये क्या होगी? वर्चुअल एंड इन्वर्टेड एनलार्ज्ड। ये तो है फिक्स दोनों के लिए, तो बस इतना ही ठीक है। But virtual and enlarged for common होगा दोनों के लिए, but erect for second case and inverted for first case. First object के रेस्पेक्ट में क्या है? इन्वर्टेड, और सेकंड के रेस्पेक्ट में इरेक्ट है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। एक क्वेश्चन और था शायद 82 हो गया क्या? 82 नहीं हुआ है। चलिए 82 क्वेश्चन बहुत इजी सा है, ये भी इजी था, कुछ भी नहीं था इसमें भी, बस स्टेप वाइज स्टेप सोल्व करना था, कुछ भी था नहीं इसमें। चलिए फिर भी नेक्स्ट और दिखा देते हैं क्वेश्चन।
एक क्वेश्चन और है और वो है आपके पास, देखिए क्या होता है कि जो न्यूमेरिकल्स होते हैं उनमें वीडियो में थोड़ा सा टाइम लग जाता है, क्योंकि बोर्ड के ऊपर लिखने के बाद जो कैलकुलेशन होती है उसमें शक रहता है हमेशा कि कैलकुलेशन सही होगी या नहीं होगी। अब आप सोच रहे होगे कि मैथ में तो ऐसा नहीं होता। भाई मैथ में क्या होता है, फिक्स हैं क्वेश्चंस आपके, वही बार बार कर करके टीचर की इतनी ज़्यादा प्रैक्टिस हो जाती है कि इसके बाद ये आएगा, इसके बाद ये स्टेप आएगा। जैसे हमारे आर्टिकल वैसे मैथ में न्यूमेरिकल, समझ गए ना भाई। आर्टिकल्स में हमें ज़रूरत नहीं पड़ती बार बार उसको कैलकुलेट करने की, फटाफट कर देते हैं। ऐसे ही मैथ में क्वेश्चन ही है उनके लिए, वही आर्टिकल हैं तो वो उनके हो जाते हैं बिल्कुल ऐसे। लेकिन फिजिक्स में जो न्यूमेरिकल होते हैं उनमें उसको समझना ज़रूरी है कि इस टॉपिक से रिलेटेड है, क्या केस बनेगा, किस तरह की कंडीशन क्रिएट होगी। अब आप देख रहे हो कि आपने जितने भी एग्जाम्पल किए होंगे आपस में एक दूसरे के साथ कोई मैचिंग नहीं होती है, लेकिन मैथ में चार से पाँच क्वेश्चन एक जैसे मिल जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे हम्म, मैं तो हमेशा ही कहता हूँ, थ्योरी की अगर बात करें तो केमिस्ट्री से ज़्यादा थ्योरी है फिजिक्स में, है कि नहीं। तो केमिस्ट्री जितनी पढ़ते हो उतनी तो फिजिक्स पढ़नी पढ़नी, केवल थ्योरी। अब बात करते हैं न्यूमेरिकल्स के टाइप और न्यूमेरिकल्स की क्वांटिटी, तो वो मैथ से ज़्यादा है। तो जितना टाइम मैथ में देते हो वो भी फिजिक्स को देना पड़ेगा। तो जितना टाइम मैथ प्लस केमिस्ट्री देते हो उतना टाइम अकेले फिजिक्स को दोगे, तब जाके आप ये कहोगे कि हाँ फिजिक्स के ऊपर हमारी पकड़ अच्छी हो गई है। अदरवाइज हमेशा भ्रम में ही रहोगे, पता नहीं ये न्यूमेरिकल होगा या नहीं होगा, वैसे टाइप का नहीं हुआ था, ऐसा पेपर में आ गया दिक्कत हो जाएगी, ये क्वेश्चन है ये तो आ गया लेकिन इसी टाइप का दूसरा आ गया तो हो सकता है गलत हो जाए। इस तरह की कंडीशन हमेशा माइंड में बनी रहेगी, ये सिचुएशन ऐसी ही माइंड में रहेगी। तो इसलिए मेहनत करोगे तो ही आप कामयाब हो पाओगे। अभी देखिए मेरे पास तो कोई टाइम बाउंडेशन है नहीं, न्यूमेरिकल करने में हो सकता है दो चार मिनट फालतू भी लग जाए किसी में, तो कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन आपके पास टाइम बाउंडेशन है, अगर आपने किसी न्यूमेरिकल में पाँच मिनट थी सात ले ली कोई बात नहीं, न्यूमेरिकल की जो पाँच मिनट हिस्से में आ रही थी सात ले ली कोई बात नहीं, लेकिन अगर कहीं कैलकुलेशन वगैरह गड़बड़ कर दी टेन मिनट ले ली फिर दिक्कत हो जाएगी, फिर कोई ना कोई क्वेश्चन छूट जाएगा। तो इसलिए प्रैक्टिस आपको करनी पड़ेगी। अब आप सोच रहे होगे कि मेरे से मैंने इतनी बार कर ली, मेरे से नहीं, नोटबुक में एक बार भी गलती नहीं होती, फटाफट आ जाते हैं आंसर से। लेकिन यहाँ पे आप खुद सोच सकते हो, एक बार वीडियो की तरफ देखना है सही बन रहा है कि नहीं, क्वेश्चन देखना है, उसके बाद कैलकुलेशन भी करनी है, बोलना भी है, कई काम करने पड़ते हैं एक साथ, तो माइंड डाइवर्ट हो जाता है, ठीक है। और ऊपर से वीडियो में थोड़ी ये दिक्कत भी होती है, हो सकता है बाहर से भी कोई आवाज़ आ जाए तो उसको भी चुप करवाना पड़ता है, कभी वो अंदर ना घुस जाए, कोई आके रूम में ना आ जाए, तो कई तरह की कंडीशंस क्रिएट हो जाती हैं। तो इसलिए न्यूमेरिकल में थोड़ा सा मेरा टाइम एक्स्ट्रा लगता है, मेरा टाइम एक्स्ट्रा लगता है जब आपका कोई नया न्यूमेरिकल मेरे पास आता है, ठीक है। और लेकिन आपका नहीं लगना चाहिए। हाँ, ऐसा ज़रूर है कि किसी भी टाइप का न्यूमेरिकल हो, सोल्व ज़रूर हो जाएगा, थोड़ा सा टाइम कम ज़्यादा हो जाता है वो बोर्ड पे, वो भी अगर नोटबुक में करते हैं तो उसमें कोई टाइम नहीं लगता, क्योंकि ऑप्टिक्स में ऐसे न्यूमेरिकल हैं ही नहीं जिनमें ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत पड़ जाए। ये देखिए अभी जो थोड़ी देर पहले दो तीन क्वेश्चन पढ़े हैं हमने, अगर स्टेटमेंट देखो तो आप घबरा जाओगे, इतना बड़ा क्वेश्चन, लेकिन सोल्व कर रहे हैं तो कुछ भी नहीं है, बिल्कुल स्टेप टू स्टेप चलते गए, अपने आप आंसर आता जा रहा है, कोई ऐसी टेक्निक वगैरह कुछ भी यूज़ हो ही नहीं रही। तो इसलिए आपको स्टेटमेंट को देख के ये नहीं सोचना है कि क्वेश्चन हार्ड होगा, जितनी ज़्यादा लंबी चौड़ी स्टेटमेंट होगी उसका सॉल्यूशन उतना ही इजीली हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखिए क्वेश्चन है, an equiconvex lens with radii of curvature of magnitude r each is put over a liquid layer poured on the top of a plane mirror. A small needle with its tip on the principal axis of the lens is moved along the axis until its inverted real image coincides with the needle itself. The distance of the needle from the lens is measured to be A. On removing the liquid layer and repeating the experiment, the distance is found to be B. चलिए बहुत अच्छा है, F की वैल्यू आ गई दोनों। Given that two values of distance is measured represent the focal length values in the two cases, obtained a formula for the, ये तो सारा ही सब कुछ बता दिया इसने। जो ये कह रहा है कि जो दोनों केसेस में ये वैल्यू बताई है ना इमेज के डिस्टेंस की, ये दोनों में फोकल लेंथ को डिफाइन कर रही है। तो पहले की फोकल लेंथ ए तो दूसरे की बी हो जाएगी, ये दो, ये तो गिवन ही हो गया इसके अंदर, है ना, है ना। पहले केस में जब यानी वो लिक्विड था, यानी जब केस ये था इस तरह का था और यहाँ पे था लिक्विड, उस टाइम पे उसकी फोकल लेंथ मान लिया एफ थी या एफ वन थी, जो भी थी।
तो ये कह रहा है कि इमेज कंसाइंड कर रही है, तो इमेज कंसाइंड कब करती है, जब रे यहाँ पे क्या आनी चाहिए, नॉर्मल इंसिडेंट, तो तभी तो रे जो पाथ है वो आपका रिट्रेस होगा, और रिट्रेस होगा तभी आपकी इमेज और ऑब्जेक्ट एक जगह पे आएंगे। It means ये आपके पास हो गया ए। उसके बाद सेकंड केस में उसने क्या किया, इसको हटा दिया, इसको हटा दिया, इसको हटाने के बाद उसने ये एक्सपेरिमेंट किया, तो अब की बार ये जो पोजीशन है एफ की, ये क्या आ गया, अब दूसरा एफ आ गया तो उसको एफ डैश नाम दे देते हैं, और वो कह रहा है अब की बार बी आ गया, अब की बार बी आ गया। तो ये सब कुछ तो गिवन है। अब ये कह रहा है कि इसी फॉर्म में आप क्या निकाल दीजिए, एक फॉर्मूला बनाइए, किसके लिए, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के लिए, हो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के लिए फॉर्मूला होता है, we know that one upon F is equal to mu minus one, वो लगाएंगे म्यू माइनस वन वाला, ठीक है, म्यू माइनस वन इंटू में one upon R one minus one upon R two, वो वाला फॉर्मूला हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो हम देखेंगे उसमें हमारे पास क्या चीज़ गिवन है क्या नहीं है। तो सबसे पहले तो जो फॉर्मूला बनाएंगे तो उसमें आपके पास कंडीशन क्रिएट हो जाती है कि कौन सा केस लें, जब पानी जो लिक्विड था वो हटा दिया वो केस लें या लिक्विड था वो केस लें। तो यहाँ पे आपको पा-, आपके पास जो है पहला केस था अकेला लेंस, उसके बाद दूसरा केस था उसमें से, यानी पहले था वाटर और लेंस दोनों, फिर उसके बाद आपके पास सेकंड केस बना उसमें केवल लेंस बच गया, लेकिन एक केस और रह गया कि आपका जो वाटर है ये भी तो एक लेंस की तरह बिहेव करेगा। भाई जो वाटर है ये भी तो एक लेंस की तरह बिहेव करेगा। सपोज कीजिए कि ये इस तरह का केस बन रहा है, तो ये आपका डेंसर मीडियम और ये आपका रेयरर मीडियम है ना। ये जो वाटर है, वाटर ही है या और कुछ है, लिक्विड का नाम दिया है, एक मिनट में देख लेता हूँ लिक्विड वाटर है या और कुछ दे रखा है इसने। हाँ वाटर ही है, लिक्विड का नाम दे रखा है इसने वाटर। तो लेंस से रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाटर का तो कम ही होता है, तो डेंस ये कहाँ आएगी, रेयरर, डेंसर टू रेयरर। तो अब जो वाटर लेंस है that behaves like है, हाँ वाटर लेंस अगर मैं बात करूं तो सपोज उसकी जो फोकल लेंथ वो एफ टू या एफ डबल डैश आएगी, ये मेरे को निकालने। We know that combination के लिए फॉर्मूला क्या होता है, one upon F one plus one upon F two. अब मेरे को ये बताइए कि एफ वन और एफ टू में से कौन पॉजिटिव होगा और कौन नेगेटिव होगा।
कौन पॉजिटिव होगा और कौन नेगेटिव। तो मैंने बताया था आपको कि अगर मिरर वगैरह इसके कांटेक्ट में आ जाएँ तो लेंस का बिहेवियर चेंज हो जाता है। तो पहले केस में ऊपर से नीचे अगर इधर से इधर रे आ रही है तो कन्वेक्स है, लेकिन इधर से इधर जाएगी तो बिहेवियर को चेंज करना पड़ेगा, तो कनकेव लेना पड़ेगा। तो इस केस के लिए है एफ वन, तो फॉर्मूला होगा one upon F minus one upon F one. तो एफ डबल डैश की वैल्यू आपकी ए और बी की फॉर्म में आ सकती है। तो F double dash is equal to F one upon F यानी one upon A minus one upon B. Now हाँ ठीक है, नाउ इसको सोल्व कर लो तो आपका ये आ गया ए बी आ गया एलसीएम, तो ये आ गया बी माइनस ए। तो आप कह सकते हो F double dash is equal to A B upon में B minus A, that is the now इस एफ डबल डैश के लिए ही क्या लगा दीजिए लीजिए लेंस मेकर फॉर्मूला। बहुत इजी सा क्वेश्चन है, म्यू माइनस वन इंटू में one upon R one minus one upon R two. ठीक है, तो अब अपने पास जो आर वन की वैल्यू है वो गिवन है ना, आर वन की वैल्यू गिवन है और are to की वैल्यू, are to की वैल्यू भी गिवन है, है ना, वो इन्फिनिटी है और आर वन की वैल्यू माइनस are है, आर वन की वैल्यू माइनस are है और are to की वैल्यू इन्फिनिटी है। क्लियर है? क्लियर है? हाँ चलिए ठीक है, तो वैल्यू दोनों रख दीजिए यहाँ पे। देखिए यहाँ पे अपने पास एक की इन्फिनिटी रखनी होती है और एक की रखनी होती है आर, तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, बस ऐसे कर लीजिए, हो गया। Now solve this, solve this किसके लिए सोल्व करना, म्यू के लिए सोल्व करना। बहुत इजी सा फॉर्मूला बन गया। ये आर आ जाएगा ऊपर, तो आर अपॉन में F double dash is equal to mu minus one और mu is equal to R upon F double dash plus one. इस एफ डबल डैश की वैल्यू रख दीजिए ए और बी की फॉर्म में, आपके पास रिजल्ट आ जाएगा। ठीक, ए बी और आर की फॉर्म में आपको आंसर निकालना है, वो आपके पास आ जाएगा। क्लियर है? बहुत इजी इजी क्वेश्चंस हैं। एक क्वेश्चन और आया था किसी लड़की का, हाँ वो क्वेश्चन था दमदार। मैं क्वेश्चन पढ़ रहा हूँ जो आपका पेज नंबर 9.454 है उस पर देखिए अब तक जितने भी क्वेश्चन पूछ किए हैं मैंने तीन क्वेश्चन कर दिए, बहुत ईजी मैं मान रहा हूँ इनको कि इनमें बच्चों को अटकना नहीं था, केवल मैथ मैथमेटिकल जो पोर्शन है उसमें थोड़े थोड़े स्टेप्स एक्स्ट्रा यूज हो रहे हैं। हाँ हो सकता है बायो वालों को थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आ जाए, लेकिन ये प्रॉब्लम दो तीन बच्चे जिन्हों जिनके भी है वो सारे मैथ के हैं, तो उनको ऐसी प्रॉब्लम आनी नहीं थी। कोई बात नहीं, फिर भी अगर आई है तो प्रैक्टिस कीजिए बार बार इस तरह के न्यूमेरिकल्स को, और कोई बुक हो उसमें से प्रैक्टिस कीजिए तो आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। क्योंकि देखिए जब टीचर ने कर दिया बोर्ड के ऊपर तो ऐसा नहीं है कि आपको आ गया, वो तो केवल और केवल आपको ये है कि बताया है उसने कि ऐसे कर सकते हो आप और ऐसा क्यों कर सकते हो।
लेकिन करना फिर भी आपको ही पड़ेगा। प्रैक्टिस आप अपने हाथ से नहीं करोगे तब तक न्यूमेरिकल्स नहीं आ सकते। मेरा काम ये है, मैं न्यूमेरिकल आपके माइंड में सेट नहीं कर सकता, मैं तो उसको करने का मेथड बता सकता हूँ, तरीका बता सकता हूँ, वो एक बार करके दिखा सकता हूँ, लेकिन आपको आना ना आना ये डिपेंड करता है आपकी प्रैक्टिस के ऊपर। समझ गए? देखिए आर्टिकल का कॉन्सेप्ट समझाना, ठीक है, और वो आना, वो डिपेंड करता है टीचर के ऊपर कि कॉन्सेप्ट समझाया, समझ में आया, अप्लाई करना सीख लिया। लेकिन न्यूमेरिकल टीचर क्या कर सकता है, उसको सोल्व करके आंसर निकाल सकता है। क्या कर सकता है, सोल्व करके आंसर। अब वो आपको आना और ना आना वो आप पे ही डिपेंड करेगा। कैसे? अगर आपने प्रैक्टिस की तो आप ऐसे न्यूमेरिकल्स को कर दोगे, प्रैक्टिस नहीं की, आपने सोचा आप सर ने समझाया, आ गया, नहीं आया है अब तक, प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक नहीं आ सकते न्यूमेरिकल्स। तो मेन जो है ऑप्टिक्स में न्यूमेरिकल हैं और रे डायग्राम्स हैं, उनकी प्रैक्टिस अगर करोगे तो ये समझ लीजिए फिजिक्स में सबसे आसान ऑप्टिक्स ही है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन बहुत अच्छा, ये क्वेश्चन मैं मानता हूँ स्टैंडर्ड का है। द, ये कह रहा है in the following ray diagram are shown the position of object, image, two lenses and plane mirror. The focal length of one of the lens is also given. Calculate the focal length of the another lens. बहुत अच्छा क्वेश्चन है। मिरर भी है, लेंस भी है, सारी चीज़ें इसने यूज की है, कन्वेक्स भी यूज किया है, कनकेव भी यूज किया है। चलिए बहुत अच्छा है क्वेश्चन। तो जो डायग्राम है वो बना रखा है इसने, ये प्रिंसिपल एक्सिस लेके इधर इसने बनाया एक कन्वेक्स लेंस, अच्छा नहीं बना, चलो कोई बात नहीं, एक कन्वेक्स लेंस बनाया, उसके बाद इसने बनाया एक कनकेव लेंस, और उसके बाद इसने बनाया एक प्लेन मिरर। ठीक है, और इनके हेल्प से बना दिया इसने डायग्राम। तो ऐसे रेज जा रही थी, ऐसे हल्की सी क्या होंगी, कन्वर्ज होंगी टुवर्ड्स द नॉर्मल, तो ये लो जी टुवर्ड्स द नॉर्मल. उसके बाद आपको पता है ये क्या करेगा, ये इनको, ये कह रहा है कि इसने इसको पैरेलल बना दिया ऐसे, तो ये पाथ रिट्रेस हो गया। तो ऐसा कब हो सकता है, ये ये गिवन है, ये है गिवन, ये है गिवन, ये ऑब्जेक्ट है, इतना गिवन है। और साथ में क्या और गिवन है, पहले लेंस की फोकल लेंथ और पहले लेंस का डिस्टेंस ऑफ द ऑब्जेक्ट, ये गिवन है। अब वो गलती से इस डायग्राम में क्या हो गया, देखिए क्वेश्चन में लिखा हुआ है साफ साफ, position of object, image of the two lenses, plane mirror, ये भी गिवन है भाई साहब, ये भी गिवन है, ये और ये, ये भी गिवन है, ये 16 है और ये 35, ये भी गिवन है। तो अब देखिए इसने कहा था कि ऑब्जेक्ट की पोजीशन भी गिवन है, पढ़ा है, पढ़ के, पढ़ा जो मैंने सुना है ना, पोजीशन ऑफ द ऑब्जेक्ट, तो ये भी गिवन है, लेकिन ये इसके डायग्राम में मिसप्रिंट है कि लिखा नहीं, और ये है 45, कितना है 45। अब शायद हो जाएगा, अब शायद हो जाएगा। देखिए यहाँ से यू की वैल्यू, एफ की वैल्यू, तो आपको ये डिस्टेंस पता चल जाएगा, है ना। वी निकाल दो, भूल जाओगे आप सेकंड लेंस है या नहीं है। ये आने के बाद, ये कंप्लीट डिस्टेंस मिलने के बाद फिर आप क्या करोगे, इसको भूल जाओ पीछे वाले को, और ये डिस्टेंस पता कर लो, हो जाएगा। तो ये इसके लिए बन जाएगा यू, और वो पॉजिटिव you वाला यू बनेगा, ठीक है। फिर इसकी इमेज आपको पता चल जाएगी कि ये कैसी बनेगी। लेकिन इसका तो बस, बस ये पता चलने के बाद कुछ भी करना ही नहीं है। अगर ये पता चलेगा तो ये ऑब्जेक्ट कहाँ रखा है, इसके प्रिंसिपल फोकस पे रखा है। ये क्या आ गया इसका प्रिंसिपल फोकस, तो ये आ गई इसकी फोकल लेंथ डायरेक्ट है। क्यों, क्यों? क्योंकि रे कैसे हो रही है, पैरेलल, और पैरेलल कब रहेंगी, when the object is placed on principal focus, ठीक है। पैरेलल तभी तो होंगी, तो आपका फोकल लेंथ भी आ जाएगी, इमेज डिस्टेंस भी आ जाएगा। बिना सॉल्यूशन आ रहा है, बिना ही कैलकुलेट किया आ रहा है। पहले को कैल सोल्व करो और ये वैल्यू निकालो, आंसर सारे अपने आप आ जाएंगे, ठीक है। तो बस ये कॉन्सेप्ट यही था आपका मेन। तो बस दिक्कत यही थी कि ये गिवन नहीं था, और दूसरा ये था कि ये जो आई है ये इसके लिए ऑब्जेक्ट बनेगा और साथ में ये क्या है, इसकी फोकस दूरी पे रखा है, प्रिंसिपल फोकस पे रखा दिया, इसकी फोकल लेंथ भी है और यू भी है, ठीक है। और वी बिना निकाले लिख सकते हो। अगर ऑब्जेक्ट प्रिंसिपल फोकस पे रखा हो तो इमेज कहाँ बनती है, इन्फिनिटी पे, तो इन्फिनिटी पे बनती है। ये कहाँ बना रहा है, इन्फिनिटी पे। पाथ रिट्रेस हो जाएगा, इमेज वापस यहीं पे बन जाएगी, पाथ रिट्रेस हो जाएगा। अगर पैरेलल गई तो पाथ क्या हो जाएगा, रिट्रेस, जहाँ से गई थी वहीं से वापस आके फिर दोबारा इमेज यहाँ पे बन जाएगी, फाइनल इमेज उसी पोजीशन पे बन जाएगी। क्लियर, ठीक है। तो अब शायद किसी भी टाइप का न्यूमेरिकल नहीं बचना चाहिए, और शायद हर बच्चे ने जो भी प्रॉब्लम मेरे पास सेंड की सभी का सॉल्यूशन हो गया है। तो अब अपनी नोटबुक को कंप्लीट कर लें सभी बच्चे, सभी न्यूमेरिकल। देखिए मैंने दो दिन का टाइम दिया था, दो की बजाय तीन कल हो गए और एक आज का और हो जाएगा चार दिन। तो चार दिन में केवल और केवल तीन ही तो टाइप के न्यूमेरिकल थे, और शायद थर्ट, शायद थर्टी एट के आसपास न्यूमेरिकल्स हैं। तो आज सभी के सारे न्यूमेरिकल हो जाने चाहिए। जिस बच्चे ने अब तक मेरे पास टास्क सेंड नहीं, कई बच्चे ऐसे हैं जिसने एक भी न्यूमेरिकल सेंड नहीं किया है, हैं कई ऐसे जिन्होंने एक भी न्यूमेरिकल सेंड नहीं किया है। तो मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूं कि वो अपना कंप्लीट करके आज मेरे पास सेंड कर दें। आज के वीडियो में इतना ही, थैंक्स।